रामपूर की जंगल में टूनी एक सुभा अपने खेतों में आम के पोधे लगा रही थी तभी वहां मन्टू आता है और पुछने लगता है आरे टूनी तुम यहां क्या कर रही हो? आखिर इतनी मेनत किस पोधे को लगाने के लिए कर रही हो? जरा मुझे भी तो बताओ मन्टू यह सारे पोधे आम के हैं कुछ मैनों बाद क्या पोधे बड़े हो जाएंगे और गर्मियों का मौसम भी आ जाएगा तब तक इन पोधों से आम फलने लगेंगे आरे टूनी मुझे तो पता नहीं था कि गर्मियों का मौसम इतने पास आने लगा क्या मैं इन पोधों को लगाने में तुम्हारी मदद कर सकता हूँ? हाँ हाँ बिल्कुल क्यों नहीं मन्टू? टूनी और मन्टू दोनों आम के पोधे लगाने लगे टूनी हमेशा अपने खेतों की देखभाल में लगी रहती थी समय समय पर उन पोधों में पानी दिया करती थी और दो महने बाद आन के पोधे पेड़ों में बदल चुके थे तबी एक दिन वहाँ टीकू आता है बाबा रे बाबा कर्मियों का मौसम ठिक से आया भी नहीं है और इस जंगल के सारे आम फलने लगे देखो तो कितने मस्ता देख रहे है ये सारी बाते मुझे टूनी और मन्टू को बतानी चाहिए टीकू उन पोधों के बारे में बताता है कि इस जंगल में बड़े बड़े आम के पेड लगे है जिन पर अब हरे हरे आम फले हुए है तभी मन्टू काने लगता है कि वह सारे आम टूनी के खेतों की है वो बताता है कि वह सारे आम के पेड कुछ महनों पहले कुछ टूनी और मन्टू ने लगाए है आच्छा तो तुम दोनों ने ये बात मुझे क्यों नी बताई मैं भी इन पौधों को अपने खेतों में लगाता और बड़े मजें से साल भर आम खाता टूनी और मंटू एक दिन अपने खेतों में आम के पेड़ों को देखने जाती है तब ही उसी नजर आता है कि सारे आम उन पेड़ों से गायब हो चुके है वाह यह सब देखकर हैरान हो जाती है और मंटू को कहने लगती है अरी मंटू मेरे सारे आम के पेड़ों से आम कहां गायब हो गए अब मैं क्या करूँ मेरे खेतों के आम के पेड़ों में धेड़ सारे आम फले होंगे मैंने एक दिन भी इन पेड़ों के एक भी आम नहीं खाए थे मैंने सोचा था कि इन फलों को पकने के बाद हम सारे पक्षियों को बाट कर एक साथ खाएंगे पर अब यह क्या हो गया और कौन इतने आम को ले कर गया होगा टूनी मुझे भी नहीं पता की नाम को कौन ले कर गया होगा पर एक बात है टीकु तुमारे खेतों में बीच बीच में अकेले ही आया करता था मैंने उसे यहां कई बार देखा था मुझे तो लगता है कि इनामों को वहीं लेकर गया होगा टूनी और मंटू टीकू के घोसले पर पहुंसते हैं वो देखते हैं कि टीकू वहाँ पर है ही नहीं पर उसके घोसले में एक बड़ी सी टोकरी होती है जिसमें धेर सारा पका हुआ आम होता है तभी टूनी ये सब देखकर रोने लगती है ठीकू ये सारे आम मुझसे पूछ कर लाता तो मैं सायदे आम उसे दे देती पर उसने मेरे साथ धोखा किया है ठीकू तुमने टूनी के साथ धोखा किया है तुमने टूनी के खेतों से ये सारे याम चुरा कर पहुत कलत किया नहीं, ये याम मैंने नहीं चुराए मैंने तो इन आमों को कुकु और रानी के खोसले से लेकर आया हूँ मेरी बातों पे तुम्हें यकिन नहों तो तुम दोनों खुद कुकू और रानी से पूछ सकते हो बापरी बाप, हमें क्या पता था कि यो बड़ा सखेत जिसमें हजारों आमफले हैं वो टूनी के खेतों की है अगर ये बात हमें पता होती तो हम ऐसी गलती नहीं करते अच्छा, तुम दोनों बाहने हर बार कोई गड़बड करते हो और नतीजा मुझे भुगातना पड़ता है कोई नहीं टीकू, हमें माप कर दो चलो इन पके हुए आमों को हम सब पक्षियों को बाट कर खाए हाँ हाँ, चलो बड़ा मजा आया मैंने आम जो खाया